चलें जी, अब आपको मैं जिस एक और सोल्यूशन के बारे में बताने वाला हूँ वो system of equations को रिजॉल्व करने का बेस्ट वे होता है, जिसको substitution method बोलते हैं। ये सेकंड टाइप ऑफ सॉल्यूशन है। पहले हमने ग्राफिंग, अ, ग्राफिंग, अ, ग्राफिक कैलकुलेटर के थ्रू देखा था, इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड आउट करके। अब हम देखेंगे कि हमारे पास substitution method कैसे काम करता है। मैं अपनी स्क्रीन के ऊपर आपको लेके जाता हूँ। यहाँ पे हम substitution method को देखने वाले हैं to resolve the equation. Substitution method बहुत आसान है और जल्दी जल्दी इस लेक्चर को हम यहाँ पे देखेंगे। सब्स्टिट्यू-, substitution method क्या होता है? सब्स्टिट्यूट, substitution method ये होता है, मेरे पास दो इक्वेशन है, again x, wait, x plus y is equal to ten, एक इक्वेशन ये, दूसरी है हमारे पास two x minus y is equal to three, ठीक है। ये दो इक्वेशन आ गई और system of equation के अंदर पहला काम ये होता है कि हर वेरिएबल के नीचे दूसरा वेरिएबल वही वाला होना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से अलाइन करना होता है हमने चीज़ों को, ठीक है। समझ आ गई? यहाँ पे कॉन्स्टेंट आ गए, वहाँ पे हमारे पास वेरिएबल आ गया और ये कोएफिशिएंट भी इस तरीके से हमने अलाइन करने होते हैं। जब कोई नहीं होता तो वन होता है, ये मैंने आपको पहले भी बताया था, ठीक है। अब ये दो इक्वेशन आ गई है, हमने क्या करना होता है, एक इक्वेशन को दूसरे की बेस पे रिजॉल्व किया जाता है। से फॉर एग्जांपल मैं पहली इक्वेशन को लेता हूँ अपने पास, ठीक है, और इसको रिजॉल्व करता हूँ। मेरे पास इस इक्वेशन का जो एक वैल्यू है, मैं इसमें y की वैल्यू देखता हूँ, यानी कि मेरे पास इक्वेशन है x plus y is equal to ten, मैं यहाँ पे इसको y के इक्वल रखता हूँ, टेन माइनस एक्स बोल देता हूँ, ठीक है। सो ये मेरे पास y की वैल्यू है, समझ आ गई बात की? Y की वैल्यू मेरे पास आ गई टेन माइनस एक्स। अब हम क्या करेंगे, सेकंड इक्वेशन के अंदर ये वाली y की वैल्यू पुट करते हैं, which is two x minus y is equal to three, two x minus y is equal to three. अब मैं इसके अंदर x की वैल्यू पुट करूंगा, टू इंटू एक्स की वैल्यू हमारे पास है जी ten minus x, uh, sorry y की वैल्यू पुट करनी, नॉट एक्स की, two x minus ten minus x, ये हमारे पास आ गई y की वैल्यू इज इक्वल टू थ्री। अब आपको समझ आ गई होगी जब हमने सब्सटीट्यूट किया y को x के साथ, और ये हमें इक्वेशन यही बताती है ना कि y इक्वल है जब x को माइनस किया जाए दस में से, ठीक है, तो उसके इक्वल y है। तो यहाँ पे हम देखते हैं इसको, अ, y के इक्वल करने के बाद अब हमारे पास जो इक्वेशन बचती है that is this one, two x, यहाँ पे माइनस वन होता है तो minus one into ten into ten minus minus plus one into x into x is equal to three, और इसको हम सब्सटीट्यूट करके एक साइड पे x कर लेते हैं, two x plus x is equal to three plus ये टेन जो है यहाँ पे आके प्लस हो जाएगा टेन, ठीक है। ये बेसिक मैथमेटिक्स है, ये आप में से काफ़ी लोगों को आना ज़रूरी है, अगर नहीं आती तो प्लीज़ इसको देख लीजिएगा। Uh, which I wrote it wrongly, यहाँ पे हमारे पास जो चीज़ आनी है दैट इज़, uh, that is x. Okay, तो ये हमारे पास अब क्या हो रहा है, टू एक्स प्लस एक्स, ये यानी कि two x plus one x is equal to three x is equal to ten, three three ज़ार थर्टी। मैं इसको भी थ्री पे डिवाइड करता हूँ, इसको भी, तो एक्स इज इक्वल टू मेरे पास टेन आ गया, ठीक है, समझ आ गई बात की। So x is equal to ten, ये हमारे पास इसकी एक्स की वैल्यू आ गई। यहां तक समझ आ गई आपको। जैसे हमारे पास एक्स की वैल्यू आएगी, अब हम दोनों इक्वेशन में एक्स की वैल्यू पुट करके वाई की निकाल सकते हैं। से फॉर एग्जाम्पल मेरे पास जो इक्वेशन है that is y is equal to ten minus x, y is equal to ten minus x. यहाँ पे एक्स की वैल्यू हमारे पास हम डालते हैं तो यह है टेन माइनस एक्स की वैल्यू भी टेन है, तो y की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, टेन में से दस में से दस निकाले कितने बचते हैं, जीरो, तो y की वैल्यू जीरो आ गई, ठीक है। सो इस तरीके से हमें x और y की वैल्यूज जो हैं वो पता चल सकती हैं। अब इसको और एक तरीके से कंफर्म करते हैं। कंफर्म करने के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे अपनी इस ग्राफिक कैलकुलेटर पे जाते हैं, यहाँ पे हम ऐड करते हैं दोनों values and then we will see कि हमारे पास क्या आंसर आता है। ये हमारे पास है जी पहली equation x plus y is equal to ten और दूसरा है हमारे पास two x minus y is equal to three. अब आप अगर गौर करें तो हमारे पास कुछ इस तरीके से वैल्यूज आ रही हैं, ठीक है, और ये वैल्यूज हम वेरीफाई करके यहाँ से ग्राफिक कैलकुलेटर के थ्रू देख सकते हैं। लेकिन जो हमने substitution method के थ्रू देखा है उसको हम चेक करते हैं कि क्या वो भी ठीक है या नहीं ठीक। लेट्स सी, अब इसको कंफर्म करना है substitution method के थ्रू। हाँ जी, अब अगर आप गौर करें तो हमारे पास y आ रहा है जीरो जब x हमारे पास दस है, ठीक है, y आ रहा है जीरो जब x हमारे पास दस है। अब अगर आप यहां पे देखें ना दूसरी इस जगह पे, यहां पे हमारे पास आ रहा है y is equal to five point six six seven when x is equal to four point three three. तो आपने ये परेशान नहीं होना कि x की वैल्यू और y की वैल्यू शायद हमारे पास गलत आ रही है इन चीज़ों को देखते हुए। जब x की वैल्यू एक है तो y की वैल्यू उससे डिफरेंट होनी चाहिए। So we need to be very confirmative in that one. लेकिन यहाँ पे अगर हम दोनों में x और y की वैल्यू पुट करके देखें तो हमारे पास क्या आंसर आता है उसको हम रिजॉल्व करते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे two x minus y is equal to three है हमारे पास एक इक्वेशन। अब इसके अंदर for example two x minus y is equal to हमारे पास कितना आ रहा है, थ्री, ठीक है। आपको पता है कि यहाँ पे जो x की वैल्यू हमने फाइंड आउट की थी इसको रिजॉल्व करने के बाद that is equal to ten. Let's see हमारे पास टेन ही x की वैल्यू या कम है। जस्ट अ मिनट, x की वैल्यू हमारे पास कितनी आती है, टेन, और मैं यहाँ पे दो लगा देता हूँ, minus y is equal to three, और अगर मैं यहाँ पे ये आ जाएगा two into ten twenty minus y is equal to three, और मैं y को इधर ले जाता हूँ, थ्री को उधर ले आता हूँ, ट्वेंटी माइनस थ्री, ये तो y मेरे पास आ रहा है सेवनटीन, क्या ख्याल है? और जहां पे मैंने पहली इक्वेशन में y निकाला था तो वो मेरे पास ज़ीरो आ रहा है। हाउ इज़ इट पॉसिबल? अगर आप मुझे बता सकें तो। हाँ जी, यहाँ पे मेरे पास y 17 कैसे आ रहा है x की वैल्यू यहाँ पे पुट करने से, और ये सोल्यूशन किस तरीके से पॉसिबल हो सकता है? मैं आपके सामने स्क्रीन ले आता हूँ। कर लिया, कर लिया, अभी आ जाती है आपके सामने स्क्रीन, टेंशन ना लें, टेंशन ना लें, टेंशन ना लें, टेंशन ना लें, स्क्रीन आपके सामने आ जाती है। तो मैंने ये वाली इक्वेशन के अंदर x की वैल्यू 10 पुट की है और ये मेरे पास इस तरीके से आ गया। सब लोग कह रहे हैं कि x की वैल्यू रॉन्ग है। कुछ समझ आई अब आपको? यहां पे चलें, आपको दोबारा से मैं बताता हूं कि यहां पे हमने एक छोटी सी मिस्टेक की है which is 10 plus three is equal to 13 और ये डिवाइडेड बाय 3 होना था, ठीक है। अगर इसको आप रिजॉल्व करें तो आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी, ठीक हो गया। और सेकंड जो हमारे पास इशू आया था, कभी भी लीनियर इक्वेशन के अंदर जब आप x पुट करते हैं तो y ज़ीरो नहीं हो सकता। अगर ज़ीरो होता भी है तो it should show us on graphic calculator, something like this, ठीक है। So that is why you also need to confirm every time कि आपने कोई गलती तो नहीं की यहाँ पे। समझ आई बात की? दैट्स गुड। ये जिसने भी फाइंड आउट किया है, आई अप्रिशिएट दैट वन। और यही चीज़ है कि जब आप ग्राफिक कैलकुलेटर पे कोई चीज़ देखते हैं आपके पास वैल्यू डिफरेंट आ रही होती हैं, और जब आप नोटबुक पे खुद से रिजॉल्व कर रहे हैं और आपके पास अगर डिफरेंट आ रही हैं then you can have a look on that. अब सत्रह डिवाइडेड बाय सत्रह, सॉरी तेरह डिवाइडेड बाय तीन अगर किया जाए तो कितना आंसर आता है आपके पास? तेरह डिवाइडेड बाय तीन, ये आपके पास फोर पॉइंट थ्री थ्री आता है। यहाँ पे फोर पॉइंट थ्री थ्री आएगा, ठीक है। अब 4.33 को अगर आप x में पुट करते हैं, यानी कि x की वैल्यू हमारे पास 4.33 है, मैं क्वेश्चन अब दोबारा से लिखूंगा, two x minus y is equal to three, two x minus y is equal to three, two into four point three three minus y is equal to three. अब two into four point three three ये कितना होगा? Let me see, two into.
Two into four point three three, obviously eight point six six, eight point six six minus y is equal to three. अब इसको देखते हैं, लेट्स सी जी, हमारे पास जो वैल्यू आती है थ्री, और बल्कि इसको उल्ट कर लेते हैं, y इज़ इक्वल टू, मैं थ्री को इधर ले आता हूँ, eight point six six minus three, ये आ जाएगा फाइव पॉइंट सिक्स सिक्स। तो अगर आप गौर करें y is equal to five point six six and x is equal to four point three three, ये दोनों वैल्यूज देखें आप यहाँ पे, ये दोनों वैल्यूज यहाँ पे अगर आप चेक करें तो ये मैंने x और y की वैल्यूज इस तरीके से इंप्यूट कर ली हैं, यानी कि फोर पॉइंट थ्री थ्री यहाँ पे आ रहा था और ये फाइव पॉइंट सिक्स सिक्स यहाँ पे आ रहा था, ठीक है। ये एक छोटी सी मैंने कैलकुलेशन की है, unfortunately I couldn't share the screen at that moment, लेकिन अब आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। ये छोटा सा स्क्रीनशॉट आपके सामने है कि टू एक्स माइनस वाई मेरी इक्वेशन थी, एक्स की वैल्यू फोर पॉइंट थ्री थ्री हमने इंप्यूट की, वो यहाँ पे ऐड कर दी। ऐड करने के बाद अब हमने क्या किया, इसको रिजॉल्व किया तो फाइव पॉइंट सिक्स सिक्स हमारे पास y की वैल्यू आ गई। अब हम दोबारा से ग्राफिक कैलकुलेटर में अगर जाएं तो आप गौर करें यहाँ पे four point three three and five point six six ही है। Now the solution is working fine. तो आपको समझ आ गई कि जो हमने पिछले लेक्चर में देखा था इंटरसेक्शन पॉइंट जो हमें एक्स और वाई की वैल्यू देते हैं, सेम अगर हम कैलकुलेट करके भी उसे फाइंड आउट करते हैं तो वो सेम आनी चाहिए। अगर दोनों डिफरेंट हैं, जैसे आपने देखा कि हमारे पास एक इक्वेशन में गलती ये थी कि हमने यहाँ पे छोटा सा मसला कर लिया था, तेरह बटा तीस करने के बजाय तीस बटा तीन कर दिया था, और इसका एक जो प्रॉब्लम है ना वो यहीं पे पता चल गया था, whenever I when I put the value तो मेरे पास exactly y is equal to zero हो गया था, ठीक है, या मेरे पास जीरो हो जाएगा या कोई और वैल्यू y की आएगी। So this is why we need to be very careful whenever we are working on the equations. Hopefully अब आपको समझ आ जाएगी। हाँ जी, यहाँ तक क्लियर हो गया, सिंपल इज दैट। अब मैं दोनों इक्वेशन लिख के आपको इसकी समरी दे देता हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि किस तरीके से तरीके से इक्वेशंस जो हैं वो रिजॉल्व की जाती हैं। पहला है जी x प्लस वाई हमारे पास इक्वेशन थी इक्वल टू टेन, और दूसरी थी two x minus y is equal to three, ठीक है। हमने यहां से y से इज इक्वल टू एक्स, यहां पे हमने क्या किया टेन माइनस एक्स यानी कि y की वैल्यू हमने निकाली, और यहां पे y की वैल्यू ऐड करने के बाद हमारे पास x की वैल्यू आ गई थी, which we had done like this, यानी कि ten minus x is equal to three. हमने जैसे y की वैल्यू यहाँ पे पुट की, then we had two x minus ten plus x is equal to three, तो हमने इसको कर लिया था three x is equal to thirteen, divided by three divided by three cut करके x is equal to four point three three आ गया था। अब ये वैल्यू आप किसी भी इक्वेशन में फिट करके हमने यहाँ पे फिट की थी y is equal to ten minus four point three three, तो हमारे पास इस तरीके से five point six six something answer y का आ गया था। So this is how you calculate two values x and y, और क्योंकि दोनों वेरिएबल हमें पता चल गए, x की वैल्यू भी आ गई 4.66, y की भी आ गई हमारे पास 5.66, then at the end हमारे पास सोल्यूशन दरियाफ्त हो गया। जब अननोन को हम फाइंड आउट कर लेते हैं हमारे पास सोल्यूशन आ जाता है। That was the summary of substitution method. Hopefully आपको समझ आ गई होगी और गलती कहाँ पे हम करते हैं और किस तरीके से ग्राफिक कैलकुलेटर हमें हेल्प करता है और क्यों ये दोनों चीज़ें एक दूसरे के साथ इंटरचेंजेबल हैं। You saw that one as well. Hopefully now everything is clear. ठीक है, आप x को भी सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, y को भी कर सकते हैं, doesn't matter, you have to substitute one variable. यहाँ पे आपको ये चीज़ क्लियर होगी होगी। अब एक बात याद रखें, जब हम x और y की वैल्यू हमारे पास सोल्यूशन नहीं देंगे, जो मैंने पिछले लेक्चर में भी बताया था, अगर दोनों लाइंस आपके पास पैरेलल आती हैं, समथिंग लाइक दिस, ठीक है, ये हमारे पास x और y की वैल्यू तब भी आएगी जब दोनों लाइन अपने आप को इंटरसेक्ट कर रही हैं। अगर इंटरसेक्ट ही नहीं करेंगी तो हम कैसे फाइंड करेंगे? सेम वही चीज़, अगर गोजरा से लाहौर जाने वाला फैसलाबाद से लाहौर जाने वाले को नहीं मिलेगा कहीं सेंटर वाले पॉइंट में, तो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे कि इन दोनों के डिस्टेंस का क्या फ़र्क है? ठीक है, so that's the main reason to have two things together. इससे आगे आप चलते हैं आप।